दोस्तों स्वागत है आपका इस वीडियो में। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि यदि आपने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के अंदर अपने खाते का केवाईसी किया हुआ है, ठीक है, तो आप कैसे पता कर पाओगे कि आपका खाता का केवाईसी हुआ है या फिर नहीं हुआ है। तो देखो दोस्तों, यदि आपका खाता बंद हो गया था और आपको केवाईसी करने के लिए एसएमएस आया हुआ था, तो भाई आप केवाईसी करके यहाँ पे घर आ गए हो और आप जाना चाहते हो केवाईसी हुआ है या फिर नहीं, तो भाई दो माध्यम है पता करने का, ठीक है। सबसे पहला माध्यम तो ये है कि आपके अगर फ़ोन के अंदर गूगल पे, फ़ोन पे आप चलाते हो तो आप चेकआउट कर लेना एक बार कि आपका खाते से पैसा ट्रांसफ़र हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है, ठीक है। तो दोस्तों जैसा आ, आपको पता होना चाहिए कि अगर केवाईसी आपके खाते में नहीं हुआ रह, रहता है तो आपका खाता को बंद कर दिया जाता है, ठीक है। तो भाई खाते से यदि आप पैसे को ट्रांसफ़र करते हो फ़ोन पे, गूगल पे या फिर किसी भी यूपीआई के माध्यम से, या फिर आप बैंक से ही पैसा निकालते हो या फिर एटीएम के माध्यम से निकालते हो और पैसा आपका ट्रांसफ़र हो जाता है, निकल जाता है, तो आप ये समझ जाना कि आपका खाता का केवाईसी हो चुका है, ठीक है। दूसरा माध्यम ये है दोस्तों कि आपका जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के खाते के साथ में जो मोबाइल नंबर आपका लिंक होगा उसमें कुछ इस प्रकार से अगर एसएमएस आपका आ गया, ठीक है, जैसा कि यहाँ पे आप देख रहे हो, मैंने यहाँ पे अपने खाते का केवाईसी करवाया हुआ था अट्ठाईस तारीख के लमसम में, ठीक है। तो उसी दिन हमारा एसएमएस यहाँ पे आया हुआ है जिसमें जिसमें ये बताया गया है कि dear customer address has been changed in account number, ठीक है, if not requested please contact your branch SBI, ठीक है। तो भाई स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर में जो हमारा एसबीआई खाते के साथ में लिंक है उसमें ये एसएमएस आया कि आपके खाते का जो एड्रेस है वो चेंज कर दिया गया है। कहने का मतलब है भाई केवाईसी हो चुका है। केवाईसी का मतलब ही होता है नो योर कस्टमर, ठीक है, नो योर कस्टमर केवाईसी का मतलब ही होता है। तो फाइनली हमारा केवाईसी हो चुका है। तो आप भी चेकआउट कर लेना अपना फ़ोन के अंदर। फ़ोन के अंदर यदि आपका मैसेज में ये एसएमएस लिख करके आ गया है जिसमें आपका लिखा होगा dear customer address has been changed in account number, ठीक है, अकाउंट नंबर का लास्ट का आपका जो है वो छः डिजिट डिजिट लिखा रहेगा, तो भाई यहाँ से आप पता कर पाओगे, ठीक है। तो आशा करता हूँ ऑलरेडी मैंने सब कुछ आपको बता दिया, किसी भी प्रकार का कोई भी क्वेरीज हो भाई केवाईसी के रिगार्डिंग या फिर किसी भी एसबीआई के किसी भी रिलेटेड, तो भाई आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में, वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद।